उर्मिला माताउंकर इस वक्त लगतार सुर्खियों में है उर्मिला की शादी तूटने की कागार पर है और अब आक्टरस अपते पती मोशीन अक्तरमीर से तलाक ले रही है बता दे कि आक्टरस ने शादी के 8 साल बाल अपने पती से अलग होनी का फैसला लिया है वहीं जब से ये खबर सामने आई है चारो तरफ हलचल मुच गई है तो चलिया जब आपको बताते हैं कि आखर कैसे दोनों की लव स्टोरी की शुरुआत हुई थी पहले तो बता दे कि लंबे सबे तक फिल्मों से गायब रहने के बाद अचानक खुद से दस साल चोटे कश्मीरी मुस्लिम से निकाह कर हर किसी को चौका दिया था दोनों की उम्र में दस साल का फर्क था जिस वज़े से कपल का खूब मजाग भी बनाया गया दोनों ने साल 2016 चार फरवरी को इंटिमेट वेडिंग की थी वही दोनों की ये इंटर फेट मैरिज काफी ज़ादा सुड़कियों में रही लेकिन कपल ने इन बातों को खुद पर हावी नहीं होने दिया और अपने जीवन की एक नई शुरुआत की वही अब दोनों की लव स्टोरी की बात की जाए तो दोनों की पहली मुलकात साल 2014 में मनीश मनोतरा की भान जी रिदी की शादी में हुई थी मोशीन की तरफ से ये एक लव एट फरस साइट था वही इसके बाद दोनों ने मिलना जिलना शुरू की आउट पर दीरे दीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए वही मोशीन ने पहले उडमिला को शादी के लिए प्रपोस किया था लेकिन शुरू में उडमिला इस रिलेशन में आने में थोड़ी जिजक रही थी हाला कि मोशीन ने हाड नहीं मानी वे उर्मिला को इंप्रेस करने के लिए लगतार मिलते रहे और उन्हें Special Feel करवाने के लिए कई सारे GIFTS और शॉपिंग पड़ ले जाया करते थे फिर एक दिन उर्मिला ने इस रिश्ते के लिए हामी भर दी और उन्होंने महशीन से शादी करने का फैसला किया मुई कहा जाता है कि दोनों को मिलाने में मनीश मनहुत्रा ने एहम रोल प्ले किया था। मुई फिर दोनोंने साल 2016 में शादी रचाई। पहले उन्होंने हिंदू रिती रिवास से शादी की और फिर निका सरिमनी किया। वहीं आपको बता दी कि उर्मिला ने अपनी शादी को खत्म करने के लिए कानूनी कारवाई शुरू कर दी है। उन्होंने मुंबई की कोट में तलाग की अर्जी दे दी है। रिपोर्ट्स के मताबिक मुंबई की कोट के एक सूत्र ने जानकारी दी है कि एक्टरस ने तलाग के लिए अर्जी दायर की है हाला कि दोनों के अलग होने की वज़य तो सामने नहीं आई है पर सूत्रों के मताबिक यह तलाग आपसी सहमती से नहीं हो रहा है बताया जा रहा है कि पिछले लंबे समय से दोनों की बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था और दोनों अलग-अलग भी रह रहे थे ऐसे में अब शादी के 8 साल बाद दोनों का यह रिष्टा है तूटने की कागार पर पहुँच चुका है वहीं बता दे कि मोशीन पेशे से एक बिजनसमेन और मॉडल भी है इतना ही नहीं उन्होंने कई सारी फिल्मों में आक्टिंग भी की है मोशीन ने साल 2009 में आई फिल्म इट्स अ मैंस वर्ल से आक्टिंग डिब्यू किया था फिर भी ये पास लग बाई चांस और मुंबई मस्त कलंदर जैसी फिल्मों में भी वो नजर आ चुके हैं लेकिन मोशीन अब पूरी तरह से अपना बिजनस ही समालते हैं वहीं अभी तर कुडमिला की तरफ से इस खबर की कोई भी पुश्टी नहीं की है ऐसे में फैंस को मीर है कि दोनों की बीच सब जल्द ही ठीक हो जाए वहीं चलते चलते एक ज़रूरी चांकारी आपको न्यूजनेशन के यूटूब चानल पर एक जॉइंट बटन दिख रहा होगा इस बटन पर क्लिक करके आप चैनल की पेड मेंबर्शिप ले सकते हैं बटन पर क्लिक करके आपको इसके बारे में अधिक जानकारी मिल जाएगी एंटर्टेन्मेंट की तमाम बड़ी खबरों के हमाई साथ बने रहें और देखते रहें न्यूजनेशन नीजनेशन अब वाटसेप पर खबरों के ताजा अपडेट के लिए नीजनेशन के इस QR कोड को स्कैन करें